इस वीडियो में हम देखेंगे कि PAN card के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर पैन को बनाने का सबसे लेटेस्ट प्रोसेस हम देखने वाले हैं, जिसमें कि आप अपने मर्जी की जो फोटोग्राफ है, सिग्नेचर है, खुद से अपलोड कर पाओगे और आपका जो फिजिकल पैन है वो भी आपको पोस्ट के माध्यम से घर के पते पर मिल जाएगा। इसी के साथ में ये जो PAN card को बनाने का प्रोसेस मैं बता रहा हूँ, ये PAN card को बनाने का सबसे फास्ट तरीका होगा, जिसमें कि आप अपना जो PAN card है वो पेपरलेस प्रोसेस से घर बैठे ही बना पाओगे। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन अगर आप चेक करोगे तो वहां पर मैंने Link दे रखा है, क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने एनएसडीएल पैन की जो वेबसाइट है आप इसी पे आ जाओगे।
जहां पर सबसे पहले तो एप्लीकेशन टाइप के सेक्शन में आप सभी को आना है। यहां पर पहला जो ऑप्शन है न्यू पैन इंडियन सिटीजन वाला, इसे ही आप सभी को सेलेक्ट करना है और कैटेगरी के सेक्शन में आना है, इंडिविजुअल आपको चूज करना है। यहां पर आप सभी को अपने नेम के आगे जो भी टाइटल लगाते हो, श्री, श्रीमती, कुमारी, आपको सेलेक्ट करना है। आवेदक है उसका जो नेम है फिल करना है। ध्यान रखना है कि यहाँ पर नेम PAN card में जब भी आप फिल करते हो वो कुछ अलग तरीके से फिल किया जाता है, जिसमें कि यहाँ पर लास्ट नेम या फिर सर नेम आप सभी को इस बॉक्स में जो है दिया गया है इसमें फिल करना है। आपका जो फर्स्ट नेम है यहाँ पर सेंटर बॉक्स में फिल करना है। मिडिल नेम अगर मौजूद है तभी आपको फिल करना है इस बॉक्स में। और यहाँ पर मैंने आपको एक सीट दिखा रखी है जिससे कि नाम आप पहचान सको किस तरीके से आप सभी को फिल करना है। और यहाँ पर आप सभी को अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है इस कैलेंडर के ऑप्शन पे सबसे पहले ईयर और मंथ और डेट को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। अपनी जो जीमेल आईडी है यहाँ पर आप फिल करोगे, देन यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है आपको फिल करना है। टर्म एंड कंडीशंस को आप सभी को यहाँ पर एक्सेप्ट करना है। और यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड आता है ये कैपिटल स्मॉल जैसा भी है सेम वैसा ही इंटर करना है और सबमिट की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने इतना किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे सामने एक टोकन आईडी जनरेट होकर के आ चुकी है। ये जो टोकन आईडी नंबर आपको नोट कर लेना है, जिससे कि आपका जो फॉर्म है इनकेस किसी एरर की वजह से दोबारा आप आते हो तो यहाँ पर ये जो टोकन आईडी है फिल करके आप दोबारा से वो जो फॉर्म है उसी जगह से कंटिन्यू कर सकते हो। तो यहाँ पर हमें continue with PAN application form इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहां पर आप सभी को तीन ऑप्शन दिए गए हैं PAN card को बनाने के, जिसमें कि पहला है पेपरलेस, जो कि आप आधार के ई केवाईसी के जरिए अपना जो PAN card है बना सकते हो। इसमें भी आपको प्लास्टिक का जो पीवीसी कार्ड होता है जो पोस्टमैन के माध्यम से आता है वो मिल जाता है। लेकिन इस PAN card की सबसे खराब बात यह है कि इसमें आपके PAN card पर जो फोटो आती है वो आपके आधार कार्ड पर जो फोटो होती है वो आती है। इसी के साथ में इस पे आप सिग्नेचर नहीं लगा पाते हो, तो ये जो है ऑप्शन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। यहां पर जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है जिसमें कि submit scanned images through e sign, ये जो ऑप्शन है इसमें आप अपनी मर्जी की फोटो लगा पाओगे। इसी के साथ अपने जो सिग्नेचर है PAN card पर आप अपलोड कर पाओगे। तो यहाँ पर यही ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। बाकी आपको पेज में नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर फिजिकल PAN card के बारे में पूछा जाता है, तो PAN card घर के पते पर आपको पोस्ट के माध्यम से चाहिए प्लास्टिक का कार्ड, तो यस करना है। और यहाँ पर आप सभी को अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट आपको इंटर करना है, जो कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से आधार पर आपको दिख जाएंगे, वो यहाँ पर आप फिल करोगे। और आपके आधार कार्ड पर जो भी नेम है यहाँ पर आप सभी को पूरा नेम उसी तरीके से एंटर करना है। Then यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो अप्लीकेंट नेम है वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पेज से आ चुका है। पेज में नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर अगर आपका इस नेम के अलावा भी कोई दूसरा नेम है अगर आपको बताना है तो यस करना है, अदरवाइज नो के ऑप्शन पे ही आपको क्लिक रहने देना है। डिटेल ऑफ पेरेंट के सेक्शन में आप आओगे, यहाँ पर आपसे ये पूछा जाता है कि अगर आप सिंगल पेरेंट हो यानी कि आपके जो माता पिता है वो अलग हो चुके हैं, तो ऐसी दशा में अगर आप अपनी माँ का जो नेम है वो PAN card पर दर्ज करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है यस करने का, तो उस ऑप्शन के जरिए आप सिलेक्शन कर सकते हो। बाकी यहाँ पर ऐसा कुछ मेरे केस में नहीं है तो नो के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। और फादर नेम यहाँ पर सबसे पहले तो आप इंटर करना है, जिसमें कि जिस तरीके से आपने अपना नेम फिल किया है यहाँ पर सर नेम या लास्ट नेम इस बॉक्स में, मिडिल बॉक्स में आपको अपना फादर का जो फर्स्ट नेम है इंटर करना है। इसके बाद में आप सभी को अपने मदर का जो नेम है इस बॉक्स में इंटर करना है। ये जो ऑप्शन है ऑप्शनल है, अगर आप चाहो इन्फॉर्मेशन देना तभी आपको इंटर करना है। बाकी यहाँ पर पेज में नीचे की तरफ आना है, आपको यहाँ पर बताना है कि आप अपने PAN card पर माँ का नाम या फिर पिता का नाम किसका प्रिंट चाहते हो। तो हम अपने पिता का नाम चाहते हैं तो यहाँ पर फादर का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट की टैब पे हम क्लिक कर देंगे। तो अब आप देखोगे कि हम सेकेंड पेज पर आ चुके हैं, जहां पर इस फॉर्म में सबसे पहले तो ये बताना है सोर्स ऑफ इनकम, जहां पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें कि अगर आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप बिजनेस करते हो तो यहां पर आपको सेलेक्ट करना है। इसी के साथ में अगर आपकी जो इनकम है अभी नहीं है, एक स्टूडेंट हो, तो यहाँ पर नो इनकम का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आपको अपना जो कम्युनिकेशन एड्रेस है वो भी बताना है, जिसमें कि ये जो रेसिडेंस का ऑप्शन है इसे ही हमें सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर अपना जो कंप्लीट एड्रेस है सबसे पहले तो हाउस नंबर, बिल्डिंग का जो नेम है वहां पर एंटर करना है। इसी के साथ में रोड, स्ट्रीट, लेन या फिर पोस्ट ऑफिस का जो नेम है यहाँ पर आप एंटर करोगे। सब डिस्ट्रिक्ट यानी कि तहसील, और यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का जो नेम है एंटर करना है। कंट्री आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अपना पिन कोड आपको यहाँ पर फिल करना है। जिप कोड का जो ऑप्शन है ये हमें जरूरी नहीं फिल करना, इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ऑफिस एड्रेस के सेक्शन में हमें आना है। यहाँ पर आप सभी को अपने ऑफिस का जो एड्रेस है वो एंटर करना है। अगर आपके केस में ये अप्लीकेबल है, आप ऑफिस के पते पर अपना जो PAN card है वो लेना चाहते हो, कम्युनिकेशन के तौर पर आप जोड़ना चाहते हो, तभी आपको यहाँ पर एंटर करना है। बाकी इसे आपको ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद में नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आप सभी से टेलीफोन नंबर या ईमेल आईडी की जो डिटेल्स है वो फिल करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि सबसे पहले तो यहाँ पर कंट्री कोड के सेक्शन में India का जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपके पास में अगर टेलीफोन है तो आपको उस केस में नंबर को एंटर करना होगा। इसके लिए एसटीडी कोड का भी ऑप्शन दिया गया नहीं है तो इसे ऐसे ही छोड़ देना है। मोबाइल नंबर के सेक्शन में आकर के आपको अपना जो मोबाइल नंबर है एंटर करना है, जो कम्युनिकेशन के लिए आप देना चाहते हो। यहाँ पर अपनी जो ईमेल आईडी है वो आपको एंटर करना है। 18 वर्ष से कम एज होने पर आपको यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव को ऐड करने की जरूरत पड़ती है, तो अगर ऐसा है तो आप अपने पेरेंट की जो डिटेल्स है आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। बाकी लोगों को यहाँ पर नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट के टैब पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर थर्ड पेज पर आप सभी से area code, AO code, range code और इसी के साथ में एओ कोड फिल करने के लिए बोला जाता है। अब यहाँ पर ये जो कोड आप सभी से मांगे जाते हैं आप सभी को नहीं पता होंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले तो इंडियन सिटीजन वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है और आप सभी को यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट करने का जो ऑप्शन है मिल जाएगा। अपने स्टेट सेलेक्ट करोगे, अपना जो डिस्ट्रिक्ट है सेलेक्ट करोगे। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर एरिया नेम भी फिल करने के लिए बोला जाता है, जो कि ऑप्शनल है। अगर आप फिल करना चाहो तो फिल कर सकते हो। आपको यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी इनकम टैक्स के ऑफिस होंगे उनकी जो लिस्ट है आप सभी को देखने को मिल जाती है, जिसमें कि यहाँ पर आपको एक से ज़्यादा भी इनकम टैक्स के ऑफिस दिख सकते हैं, जिसमें कि आपका जो शहर है, कस्बा है, वो किस इनकम टैक्स के सेक्शन में आता है, यहाँ पर उसके आगे जो टिक करने का ऑप्शन दिया गया इसको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो एरिया कोड है, एओ कोड है, ये ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। अब यहाँ पर इतना होने के बाद में पेज में हमें नेक्स्ट की टैब पे क्लिक कर देना है। तो अब आप देखोगे कि हम एप्लीकेशन के लास्ट पेज पर आ चुके हैं, जहां पर इस PAN card को बनाने के लिए हमें अपने जो डॉक्यूमेंट है वो देना होगा, जिसके लिए यहाँ पर सिलेक्शन का जो पेज है वो दिया गया है, जिसमें कि सबसे पहले तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के टाइप पे आना है। यहाँ पर आपको अपने पहचान का एक डॉक्यूमेंट देना होगा, जिसमें कि क्लिक करोगे तो कई सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। आप अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, इसी के साथ में वोटर आईडी कार्ड, या फिर अगर आपके पास में कोई अन्य दस्तावेज नहीं है तो आधार तो सभी के पास में होगा, आप अपना जो आधार है यहाँ पर दे सकते हो। इसी के साथ में प्रूफ ऑफ एड्रेस की सेक्शन में भी आप देखोगे कि कई सारे डॉक्यूमेंट आपको देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हो जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास में है, कोई यूटिलिटी का बिल आपके पास में है या फिर बैंक स्टेटमेंट है। इसके अलावा एड्रेस प्रूफ में राशन कार्ड भी लग सकता है। आपके पास कोई दस्तावेज नहीं है तो यहाँ पर आधार का ऑप्शन दिया गया, इसे भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। और proof of date of birth के सेक्शन में आना है, यहाँ पर हाई स्कूल की मार्कशीट हो सकती है, आपका जो वोटर आईडी कार्ड है वो हो सकता है। इसी के साथ में अगर आपके पास में बर्थ सर्टिफिकेट है तो वो आप दे सकते हो, नहीं है तो यहाँ पर भी आधार लग जाएगा। अब यहाँ पर डिक्लेरेशन की टैब पे आना है। यहाँ पर सबसे पहले तो अपना जो नेम है आप देखोगे कि पहले से फिल है। यहाँ पर अगर आपकी एज 18 ईयर से ज्यादा है तो यहाँ पर हिमसेल्फ वाला जो ऑप्शन है इसे ही सेलेक्ट करना है। अपना जो प्लेस है यहाँ पर आप उस शहर का जो नेम है यहाँ पर आप फिल कर दोगे और यहाँ पर डेट पहले से फिल है। देन यहाँ पर आप सभी लोग देखोगे कि अब यहाँ पर हमें अपनी जो फोटो है, सिग्नेचर है, मर्जी के अपलोड करने का जो ऑप्शन है वो मिल चुका है। जहां पर आप सभी लोग देखोगे कि यहाँ पर फोटो का जो साइज है बताया गया है कि 50 केबी से उसका साइज ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसका जो डायमेंशन है आप यहाँ पर देख पा रहे होगे। ये जो फाइल है आप जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आपका जो फोटो है वो किसी और फॉर्मेट में है या फिर जिस साइज का यहाँ पर पासपोर्ट साइज का आपको फोटो लगना है वो उसके मुताबिक नहीं है, तो इसके लिए मैंने अपने वेबसाइट पर एक प्लगइन दे रखा है जहां पर आप अपनी जो फोटो है अपलोड करके जिस तरीके की PAN card पे लगती है उस तरीके की जो फोटो है रिसाइज कर सकते हो। तो यहाँ पर वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है अगर आप चेक करोगे तो उस पर लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फोटो जिस तरीके की PAN card पे लगेगी उसको करेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ में सिग्नेचर को भी आप रिसाइज कर सकते हो। तो यहाँ पर ये दोनों चीजें आप हमारी वेबसाइट से करेक्ट कर सकते हो अगर उसमें करेक्शन की जरूरत है।
इसके बाद में आपको आना है, यहाँ पर फाइल को सेलेक्ट करना है और अपलोड की टैब पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा जो फोटो है अपलोड हो चुका है। सेम इसी प्रोसेस से हम अपने जो सिग्नेचर है वो भी अपलोड कर लेंगे। अब नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि जो डॉक्यूमेंट हमने ऊपर सेलेक्ट किए हैं वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर हमें अपलोड करने की जरूरत होगी, जिसमें कि यहाँ पर ऐड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिया गया है। अगर एक से ज्यादा डॉक्यूमेंट है तो यहाँ पर रो को आप ऐड कर सकते हो। इसी के साथ में एक ही डॉक्यूमेंट, जैसे कि आप देखोगे कि सारी ही चीजों में हमने आधार ही सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पर केवल हमें एक ही डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत है। तो यहाँ पर वन रो आपको दी गई है, तो यहाँ पर हम कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। अपना जो डॉक्यूमेंट है हम पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। ध्यान रखना है इसका जो मैक्सिमम साइज है वो 300 केबी के बीच में होना चाहिए। अब इस फॉर्म को हमें सबमिट के टैब पे क्लिक करना है। हमारे सामने हमारा जो फॉर्म है उसका प्रीव्यू पेज आ जाता है। आगे बढ़ने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने आधार कार्ड के फर्स्ट जो 8 डिजिट है अब यहाँ पर आपको इंटर करना है और पेज में नीचे की तरफ आना है, जहां पर इस फॉर्म पे जितनी भी हमने इंफॉर्मेशन दर्ज की है एक बार आपको पूरी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। सारी चीजें आपको सही लगती हैं तो प्रोसीड की टैब पे आपको क्लिक करना है। अगर कुछ करेक्शन है तो एडिट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हो। जैसे हमने प्रोसीड की टैब पे क्लिक किया है तो यहाँ पर हमसे पूछा जाता है कि यहाँ पर इस PAN card को बनाने के लिए जो फीस का पेमेंट करना है वो हमें पेटीएम या बिलडेस्क के माध्यम से करना होगा, जिसमें कि हमें किसी एक ऑप्शन का सिलेक्शन कर लेना है। तो यहाँ पर हम बिलडेस्क वाला जो ऑप्शन है सेलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि वन हंड्रेड सिक्स रुपीज नाइनटी पैसे यहाँ पर हमें पेमेंट करना है। तो ये जो पेमेंट है इसके अंदर आप देखोगे कि आपका जो फिजिकल PAN card है वो भी आपके घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से आपको मिलेगा। बाकी यहाँ पर वर्चुअल जो कॉपी है वो भी आपको ईमेल पर मिल जाएगी कार्ड जनरेट होते ही। तो यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक करना है। प्रोसीड टू पेमेंट की टैब पे हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने ये जो पेमेंट है करने के कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं। आप यूपीआई के जरिए या फिर नेट बैंकिंग, क्यूआर कोड के जरिए आप यहाँ पर ये जो पेमेंट है ये कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देखोगे कि हमने क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट किया है। पेमेंट होते ही हमारे सामने ट्रांजैक्शन आईडी जनरेट होकर के आ जाती है। अब आपको क्या करना है, कंफर्म की टैब पे क्लिक करना है। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करते ही अब पेज आता है ऑथेंटिकेशन करने का, जिसमें कि यहाँ पर भी आपको इस ऑप्शन पे टिक करना है और यहाँ पर ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको ई साइन करने के लिए बोला जाता है। तो ई साइन करने से आप सभी को कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट भेजने की जरूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन है ऑनलाइन प्रोसेस से ही आप सबमिट कर पाओगे। तो यहाँ पर ये वेरिफिकेशन करने के लिए जैसे हमने क्लिक किया है तो यहाँ पर ओटीपी वेरिफिकेशन का जो ऑप्शन आता है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमारे मोबाइल फोन पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है जो कि यहाँ पर हमें फिल करना है, सबमिट करना है। जैसे हमने सबमिट किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि ई साइन करने के लिए बोला जाता है। तो कंटिन्यू विद ई साइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर इसमें भी टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पर भी हमें अपना जो आधार नंबर है वो इंटर करना है। सेंड ओटीपी की टैब पे आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल फोन पर एक ओटीपी आएगा जिसको आप यहाँ पर इंटर करोगे और वेरीफाई ओटीपी के टैब पे क्लिक करना है। अभी जो वेरिफिकेशन है होने के बाद में हमारी जो एप्लीकेशन है PAN card को बनाने की वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। आप यहाँ पर देखोगे कि हमारी स्लिप भी जनरेट होकर के आ चुकी है। यहाँ पर ये जो स्लिप है पासवर्ड प्रोटेक्टेड होती है, तो इसको अगर आपको ओपन करना है तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको आपको यहाँ पर इंटर करना है विदाउट एनी सिंबल के। तो यहाँ पर हमने इसको फिल किया है, ओके किया है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर है इस पे दिया गया है। इसी के साथ में आप देखोगे कि इस PAN card की एप्लीकेशन को पहले जिस तरीके से हम फिजिकली भरते थे, यहाँ पर आप देखोगे कि सारी डिटेल डिजिटल तरीके से इस फॉर्म पर आ चुकी है, फोटोग्राफ, सिग्नेचर सब कुछ सबमिटेड है।
तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो PAN card है वो घर बैठे ऑनलाइन प्रोसेस से बना पाओगे। यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट भेजने की जरूरत नहीं है। ये जो एप्लीकेशन है गवर्नमेंट के पास में रिव्यू के लिए जा चुकी है, जिसमें कि आपका जो PAN card है फोर से फाइव डेज के अंदर ही जनरेट हो जाता है। आपको ईमेल पर एक डिजिटल कॉपी मिल जाती है, जिसके जरिए कहीं पर भी अगर आपका कोई भी काम रुक रहा है तो आप वो जो कॉपी है लगा सकते हो। अब अगर आपको PAN card को अप्लाई करने के बाद में एसएमएस के माध्यम से कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है तो इसका जो करंट स्टेटस है वो अगर आपको जानना है तो वेबसाइट का जो लिंक है हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जहां पर आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने ये जो स्टेटस का है पेज आ जाएगा, जहां पर आपको जो एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर मिला है वो रेफरेंस नंबर आप यहां पर इंटर करोगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करोगे। इसके बाद में आप सभी के सामने आपका PAN card जनरेट हो चुका होगा, तो यहां पर आपको जानने को मिल जाएगा। तो यही था PAN card को बनाने का प्रोसेस। अब अगर आपको PAN card में करेक्शन करना है या फिर PAN card की फिजिकल कॉपी मंगाना है तो पचास रुपए में कैसे PAN card की फिजिकल कॉपी आप मंगा सकते हो, उसका जो वीडियो है मैंने पहले ही रिकॉर्ड कर रखा है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन अगर आप चेक करोगे तो वहां पर हमारे जो अन्य वीडियो हैं उनके जो लिंक है आपको मिल जाएंगे। बाकी आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। ये जो वीडियो है आप सभी लोग अपने फ्रेंड और फैमिली में जरूर शेयर करना। हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।